आज मैं बड़े दुख और भारी मन्त आज दिसंबर 2021 की दोपहर में हुई मिलिटरी हेलिकॉप्टर जिसमें भारत के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिन रावत उनकी धर्म पत्नी यम बाराख अन्य सवार थे की दुखटना के दुरभागे पूर्ट समाचार से आउगत कराने के लिए आप सब के बीच ख़़ा हुआ जनरल विपिन रावत डिफेंस सर्विसेज स्टाफ काले वेलिंग्टन के स्टुडेंट आफसर से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सिड्यून्ड विजिट पर थे एरफोर्स के यमाई 17 V5 हेलिकाप्टर ने कल 11 बचकर 48 मिनट पर सुनूर एयरवेज से अपनी उडान भरी जिसे 12 बचकर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लेंड करना था सुनूर एयरवेज के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बचकर 8 मिनट पर हेलिकाप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया बाद में उनूर के पास जंगल में कुछ अफ्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखी जब ये भाग कर उस अफ्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मिलेक्टरी हेलिकाप्टर के आउसेश को आग की लप्तों से घिरा हुआ देखा अफ्थानी प्रसासन से एक बचाओ दल उठ जगा पर पहुँच गया उन्होंने क्रैस साइट से स्टरवाईवर्थ को रिकवर करने का भी प्रयाज किया उस अउसेश से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन सबको यथा सिग्र वेलिंग्टर के मिलेक्टरी हास्पीटल पहुँचे आया गया प्राप्ट जानकारी के अंसार उस हेलिकाप्टर में सवार कुल 14 लोगों में से 13 लोगों की मृत्टी हो गई जिन लोगों की दुरभागे कुण मौते हुई उनमें चीफ आफ डिफेंस से स्टाफ और उनकी धर्म पत्नी तिरमती बधुल का रावत उनके रक्षा सलाकार बिगेडियर लखविंडर सिंग लिडर इस्ताफ आफसर लेटनेंड करनल हरजिंडर सिंग और एर फोर्स हेलिकाप्टर क्रीव समें आर्ड फोर्स के अन्य नौ लोग तामिल हैं उनके नाम हैं विंग कमांडर प्रश्वी सिंग चोहान, स्क्वैडरन लीडर पुल्दीप सिंग, जुनियर वारंट आफसर, राना प्रताबदाश, जुनियर वारंट आफसर, अरकल प्रदीत, हर्विंडर सत्पाल राय, नायक गुरशेवक सिंग, नायक जितंदर कुमार लाइंस नायक विबेक कुमार, लाइंस नायक बी साई तेजा, सभी पार्थिव सरीर को आज शाम तक इंडियन एरफोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा, गुरुप कैप्टन वरुन सिंग, वेलिंग्टन के मिलेट्री हाफ्पिटल में लाइव सपोर्ट पर हैं, और बचाने के हर संभव प्रयास किये जा रहे हैं, अध्यक्ष मोरे, एयर चीफ मारसल, स्री वियार चोधरी को घटनास सल पर दुर्खटना की तूचरा प्राप्त होने पर कल ही भेज़ दिया गया है, उन्होंने घटनास सल यों वेलिंग्टन हाफ़ीटल जाकर इस सित का जा दिये गये हैं, इन्कौाइरी टीम के आफ़सर्स ने कल ही विलिंग्टन पहुंच कर अपना कारे लिए प्रारम कर दिया है, चीफ आप डिफेंस स्टाफ का अंतिम संसकार फुल मिलिटरी ऑनर्स के साथ किया जाएगा, और अंड सभी मिलिटरी परसनल का अंतिम संसकार भी अप्रोप्रियेट मिलिटरी आनर के साथ किया जाएगा, अध्यक्ष महोदे, अंत में मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को हर्दिक सरद्धानजली अर्पित करता हूं और उनके बरिवार जनों के परती अपनी संबेदना भी व्यक्ष करता हूं